स्टुडेंट कैसे आप सभी स्टुडेंट इस से प्रीविस लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि जो वन हेक्टेयर है हमारा वन हेक्टेयर के अंडर जो एरिया होगा स्टुडेंट वो हमारा था 10 की पावर 4 मीटर स्क्वेर यानकि 10 हजार जो मीटर स्क्वेर का एरिया है वो वन हेक्टेर के अंडर आएगा, यानि कि जैसे कई बार हम खेती करते हैं, तो वहाँ पे हेक्टेर को काफी कई बार सुना जाता है, कि वन हेक्टेर जमीन की उसने खेती खे रखी है, दस हेक्टेर जमीन उसने बो रखी है, तो इसका मतलब यह होगा student, कि जो जमीन हमने ब तो वो जो student area होगा वो हमारा one hectare of area के बराबर होगा इसी तरीके से student अगर हम बात करें आपका one acre के अंदर कितना area होता है तो one acre का जो area होता है student आपका one acre का जो area है उसके अंदर four thousand forty seven meter square का area होगा यानि कि अगर one acre जिसको जैसे एक एकड बोलते हैं हम एक एकड का जो area होगा उसके अंदर four thousand forty seven meter square student हमारे पास area cover up होगा इसी तरीके से student अगर और चोटी units थी उनके बारे में कल मैंने आपको बता दिया था इसी तरीके से student अगर हम mass की बात करें जैसे अगर हमने काफी heavy masses को measurement करना है तो देखेगा student mass यानि की भार को measure करने के लिए हमारे पास कौन कौन सी units हैं तो student देखेगा सबसे पहले अगर मैं बात करूँ one ton की तो जो one ton बोला जाता है उसके अंदर कितना mass होगा देखेगा student mass को हम kilogram के अंदर ही convert करेंगे क्योंकि जो SI unit है जो ज़्यादातर हमें चाहिए होगी numerical में वो kilogram चाहिए होगी तो अगर आप one ton को kilogram में convert करना चाहेंगे तो one ton के अंदर student हमारे पास one thousand kilogram होगे इसी तरीके से अगर आप one quintal की बात करें one quintal के अंदर ये तो आप सभी को पता ही होगा बड़ा सा easy ही है one quintal के अंदर student हमारे पास 100 kg होगा इसी तरीके से student अगर मैं बात करूँ one lb देखीगा ये हमारे पास एक थोड़ी सी नई चीज़ आई है one lb actually में ये ज़्यादा जो one lb है आपका one lb ये student हम use करते हैं pound के लिए जो pound होता है जैसे मैंने आपको बताया था जो british system था हमारे पास fps system आपको ध्यान होगा ना fps system तो वहाँ पे foot use हुआ था हमारे पास length को measure करने के लिए pound use किया था हमने ये आपके पास foot था ये pound था और ये आपके पास second था तो जो हमने ये p use किया था student यहाँ पे जो pound use किया था वो british system में था अब आपको ये बताना जरूरी है कि pound और kilogram में क्या relation है तो student आपको ज़्यादा तरह वहाँ पे lb लिखा मिलता है तो देखे एक बार पहले तुम आपको ये बता देता हूं कि one pound के अंदर कितने kilogram होंगे student अ हमारे पास जो kilogram हो बड़ी unit है और pound छोटी unit है अगर आप ये बताना चाहें कि बताएगा one kilogram के अंदर pound कितने होंगे तो देखेगा आपने one pound के अंदर kilogram बता दिया वो बना 0.4536 लेकिन अगर मैं अब आपसे ये पूछूं कि one kilogram के अंदर कितने pounds होंगे तो student हम उसको आप divide क करके असानी से निकाल सकते हैं तो 2.2 lb या pound होंगे देखेगा इसके पिछे lb लिखने का lb क्यों लिखा होता है देखेगा student ये जो lb word है ये आपका एक latin word है student lb है आपके पास एक latin word है जैसे आपने मैंने आपको बताना कई सारे greek word होते हैं कई सारे latin word होते हैं क्यों अमरीकी देश उनको latin country जो बोला जाता student आपको पता ही होगा तो lb जो बना है ये student ये आपका बना है latin word से जिसका मतलब होता student libra lb का मतलब है libra और अगर इस libra को हम इस libra को अगर हम convert करें आपका इंगलिस में तो इसका मतलब बनता है scale इसका मतलब होगा student आपका scale scale भी बोल देते हैं और या फिर balance बोल देते हैं तो libra का मतलब होगा scale या balance तो यहाँ पर जो lb है वो latin word ही है जिसका सुधरा वारूप आपके पास scale भी बैलेंस है तो आपने ध्यान में रखना student books में आपको lb मिलता है लेकिन आप सोचेंगे sir लिखा तो lb है लेकिन बोल इसको pound रहे है तो lb का मतलब libra जो की latin word है जिसका मतलब होगा balance तो student यह हमने देखा कि कुछ heavy units भी देखी हमने और कुछ चोटी units भी देखी mass को measure करने के लिए अब हम अगर बात करें student तो जो largest practical unit है जो सबसे बड़े unit है अगर मैं बात करूं largest practical unit कई बार questions मनता student largest practical unit for measuring mass what will be that largest practical unit for measuring mass तो student ध्यान रखेगा जो सबसे बड़े unit है जो practical unit है उसको गोलते है student हम चंदर सेखर limit ध्यान रखेगा important है चंदर सेखर limit mass की सबसे बड़े unit है और आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी है 1.4 times ये बड़ी है 1.4 times the mass of sun तो student आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जो sun का mass है उसका भी 1.4 times हमारे पास चंदर सेखर limit है तो काफी जादा बड़ी unit है student ध्यान रखेगा mass को measure करने की ये unit है इसी तरीके से student अगर आपको ये पता हो ये तो बड़ी से बड़ी unit हुई अगर ये पूछने की बताइए छोटी से छोटी unit क्या है जो small mass को हम measure करने के लिए तो जो small unit होंगी student हमारे पास वो होगी आपके पास 1amu ये 9th class में आप amu का मतलब ये होगा student one atomic mass unit a का मतलब atomic m का मतलब mass और u का मतलब unit तो जो one atomic mass unit है student ये mass की काफी छोटी unit है और ये जो one amu है क्योंकि student देखेगा si unit हमारे पास kilogram है तो हमें सभी units को kilogram के अंदर ही convert करना होगा तो जो one amu student उसकी value हमारे पास 1.66 into 10 raise to power minus का 27 kilogram होगी काफी important unit strength और आपको ध्यान में इस चीज़ को रखना होगा तो student हमने देखा कि mass की भी हमने different different unit देखी ton, quintal, pounds, kilogram largest unit क्या है smallest unit क्या है तो student इसके बाद जो हम अभी आगे बात करेंगे यहाँ पर तो उसके बारे में student अभी मैं आपको बताऊंगा देखीगा इसके बाद जो हमारा अगला topic है student वो हम और कुछ units के ओपर यहाँ पर बात करने जा रहे हैं जैसे हमारे पास कुछ practical units और भी हैं कुछ important practical unit है जिन में सबसे पहले हमारे पास यहाँ पर जो unit है student वो हाँ आपकी astronomical unit देखेगा यह कुछ practical unit है और यह astronomical unit है student अब यह क्या है इसके बारे में आप ध्यान से सुनिएगा astronomical unit इसको हम student 1 AU भी बोलते हैं A stand for astronomical and U stand for unit तो student जो हमारे पास one astronomical unit है इसका मतलब क्या होगा student अब देखेगा यह हम एक minute के लिए मान लेते हैं कि हमारा sun है और यह sun का हमारे पास यहाँ पर एक center है और यह student मैं मान लेता हूँ कि मेरे पास अर्थ है और यह अर्थ का center है देखेगा student यह sun माना है मैंने और इसको मैंने माना है अर्थ अब इन दोनों के center के बीच की जो दूरी होगी student ध्यान रखेगा इनके center के बीच की जो दूरी होगी उसी को बोला जाता है student आपका astronomical unit यानि कि हम बोल सकते हैं कि जो average distance होगी अगर center से लेंगे तो average ही होगी student तो astronomical unit क्या है it is average distance between center of sun and center of earth center of sun and center of earth तो student यह आपने यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना है कि astronomical unit क्या होगी average distance between center of sun and center of earth is known as astronomical unit और अगर इसकी मैं बात करूँ student practical value क्या होगी तो 1AU क्योंकि student आप जानते हैं कि यह एक दूरी है एक length है तो length को हमेसा मेजर करते हैं student आपका meter में तो इसको meter में convert करेंगे तो यह होगा 1.496 into 10 raise to power 11 meter या approximately इसको बोल सकते हैं 1.5 into 10 raise to power 11 meter यानि कि कई बार आपने सुना भी होगा कि sun और earth के बीच की दूरी क्या है तो यह वही है student हमारे पास आपका astronomical unit तो I hope student यह lecture आपको अच्छे से clear होगा समझ में आया होगा यहाँ पे हमने कुछ important units की बात की मास की कुछ important units की बात की चोटी units भी बड़ी units भी और उसके बाद हमने आपको astronomical unit क्या है उसके बारे में भी बताया तो I hope student यह आपको lecture आज का समझ में आया होगा फिर भी अगर आपको इस related कोई doubt है तो आप comment करिए comment box में comment पूछे अपने youtube channel पे visit कीजिए और वहाँ पे आपको और भी काफी सारे important videos देखने को मिलेंगे student तो I hope student आपको यह वीडियो समझ माया होगा student कोई doubt हो तो comment करें वीडियो को like करें share करें and subscribe करें again student thanks for watching